नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर dalbirsingh। आप देख रहे हैं YouTube channel quest India. दोस्तों आज बात करेंगे पीएचडी के एडमिशन से रिलेटेड, और ये पीएचडी के एडमिशन हैं बेहद खास यूनिवर्सिटी के अंदर, बेहद इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी के अंदर। ये यूनिवर्सिटी है नालंदा विश्वविद्यालय। नालंदा के बारे में आपने बेहद शानदार तरीके से शायद इसका नाम सुना होगा। यदि आपने नहीं सुना तो मैं बता देता हूं कि नालंदा विश्वविद्यालय बहुत ही फेमस रहा है हिस्ट्री के अंदर, इतिहास के अंदर। और यदि बात करें चाणक्य की, यदि बात करें चंद्रगुप्त की, उस समय पे नालंदा विश्वविद्यालय की जो ख्याति थी, इसकी प्रसिद्धि थी, वर्ल्ड लेवल पे, विश्व स्तर पे बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। परंतु आप ये नहीं कह सकते कि आज के दिन नालंदा विश्वविद्यालय की ख्याति नहीं है। आज के दिन भी नालंदा विश्वविद्यालय बेहद इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है वर्ल्ड लेवल के ऊपर। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो वर्ल्ड लेवल के हैं इस नालंदा विश्वविद्यालय के अंदर आते हैं एडमिशन के लिए, यहाँ पे मास्टर प्रोग्राम और पीएचडी करके जाते हैं। तो नालंदा विश्वविद्यालय आज भी बेहद खास है। इसके कैंपस का फोटो आपकी स्क्रीन पे जैसा दिख रहा है, बेहद शानदार तरीके से दिखाई दे रहा है। यहाँ पे पीएचडी के एडमिशन आए हैं। ये पीएचडी के एडमिशन कुछ पर्टिकुलर स्ट्रीम में, कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में हैं। हालांकि जो ओपन एडमिशन होते हैं बाकी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आपने देखे हैं कि सभी प्रकार के ह्यूमैनिटीज़, कॉमर्स और साइंस स्ट्रीम के एडमिशन आ जाते हैं पीएचडी के। इस प्रकार से नालंदा विश्वविद्यालय के एडमिशन नहीं हैं। परंतु ये किस प्रकार के एडमिशन हैं? कुछ पर्टिकुलर्स के अंदर हैं, कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट और स्ट्रीम के अंदर हैं। एक खास बात यहाँ पे ये है, जिस भी बच्चे का एडमिशन नालंदा विश्वविद्यालय के अंदर हो जाएगा उसे पैंतीस हजार रुपये महीना स्कॉलरशिप मिलेगी। तो ये बेहद इंपॉर्टेंट है। जो स्टूडेंट्स पर्टिकुलरली जिनका बैकग्राउंड इतना ज़्यादा फाइनेंशियल स्ट्रांग नहीं है, उन कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। मैं आपको इसके साथ एक और सूचना बताना चाहता हूँ। यदि आप एन आर आई हैं, यदि आप इंडिया से बाहर से यानी कि किसी भी और देश से हैं और हिंदी आप जानते हैं, हमारा वीडियो देख रहे हैं, तो भी ये बेहद इंपॉर्टेंट है कि आपको भी पैंतीस हज़ार रुपये महीना यूनिवर्सिटी एक स्कॉलरशिप ऑफर आपको कर रही है। तो यदि आप पीएचडी करना चाहते हैं नालंदा विश्वविद्यालय के अंदर, ये बेहद शानदार आपके पास मौका है और आपको इसके साथ में स्कॉलरशिप भी मिल रही है। आपको ये वीडियो शुरू से आखिर तक देखना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर हम संपूर्ण यानी कि कंप्लीट बात बताएंगे, क्या प्रोसेस है, किस प्रकार आप एडमिशन ले सकते हैं, कैसे आप यूनिवर्सिटी के अंदर पहुंच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसको शुरू कर लेते हैं। एक बार फिर से आपका स्वागत है। सबसे पहले आपको कहाँ जाना होगा? सबसे पहले आपको एक यू आर एल डालना होगा जिसके अंदर लिखना होगा आपको नालंदा, और उस नालंदा लिखने के बाद लिखेंगे U N I V. U N I V के बाद आप डॉट लगाएंगे, फिर ई डी यू लिखेंगे, फिर डॉट लगाएंगे और फिर लिखेंगे इन। इस साइट पर जाने के लिए ये एड्रेस आपको डालना होगा। एड्रेस डालते ही जिस प्रकार से स्क्रीन आपके सामने है, इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पे कुछ टैब दे रखे हैं, कुछ बटन दे रखे हैं, इनमें से आपको एडमिशन वाला टैब क्लिक करना होगा। जैसे ही आप एडमिशन वाला टैब क्लिक करेंगे, इस प्रकार की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। यहाँ कई सारे एडमिशन आपको ऑफर किए गए हैं, परंतु हमें जाना है डॉक्टर ऑफ फिलोसफी पे।
डॉक्टर ऑफ फिलोसफी यानी पीएचडी। पीएचडी में जब हम जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि तीन प्रकार के कोर्स हैं जो यूनिवर्सिटी ने ऑफर किए हैं। ये कौन कौन से कोर्स हैं? इकोलॉजी और इन्वायरमेंटल स्टडीज़ का, हिस्टोरिकल स्टडीज़ का, बुद्धिस्ट स्टडीज़, फिलोसफी और कंपैरेटिव स्टडीज़ का। ये तीनों के तीनों चार साल के प्रोग्राम हैं। तो इसके बाद में आपको कहाँ जाना होगा, इसके बाद में आप ये देखिए प्रोग्राम ऑफर्ड पे आप क्लिक कर सकते हैं। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने इंफॉर्मेशन आएगी। यहाँ भी इसी प्रकार का master and PhD in ecology and environmental studies और जो बाकी के दो हैं इंफॉर्मेशन यहाँ पे बताई गई है। फिर इसके बाद में आप क्लिक करिएगा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको एडमिशन लेना है तो एलिजिबिलिटी आपको चाहिएगी। और उसके बाद में नीचे आपको चला जाना है, यहाँ पे यहाँ पे लिखा हुआ है eligibility and selection criteria for PhD. यहाँ पे स्कॉलरशिप की बात जो मैं आपको बता रहा था, स्टाइफंड जो thirty five thousand I N R यानी कि भारतीय रुपीज में है, ये आपके सामने लिखा हुआ है पहले ही लाइन में। उसके बाद में चार साल की ये बता रखी है, फुली रेजिडेंशियल प्रोग्राम बता रखा है। फिर बता रखा जो कैंडिडेट पार्ट टाइम स्टडी कर रहे हैं या पार्ट टाइम पीएचडी कर रहे हैं उनको किसी प्रकार से स्कॉलरशिप और रेजिडेंस नहीं मिलेगा। यहाँ पे फिर बात बता रखी है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है यदि आप पीएचडी के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं। पैंतालीस परसेंट मार्क्स आपको चाहिएंगे, एक सिंपल सी बात है। उसके बाद में है application to submit a letter for self introduction, दो लेटर आपको रिकमेंडेशन या रेफरेंस की यहाँ पे चाहिएंगे। कुछ एस ओ पी हैं जो यूनिवर्सिटी की हैं वो आपको इनका यहाँ पे आपको पालन करना होगा। यदि आप बाहर से हैं तो आपको इस प्रकार यानी कि टोफल वगैरह क्लियर किया हो, आईएल्ट्स आपका स्कोर आया हो, या फिर आपने किसी भी प्रकार का इंटरनेशनल लेवल का इंग्लिश टेस्ट आपने पास किया हो। इसके बाद में कुछ और बता रखा है कि यदि आप पार्ट टाइम करना चाहते हैं तो ये भी आप देख सकते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी सारी हैं, इनको आपको देख लेना होगा यदि आप एडमिशन यहाँ पे लेना चाहते हैं। फिर उसके बाद में हम चलते हैं, इंस्ट्रक्शन दे रखी हैं, यदि आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है तो ये इंस्ट्रक्शन आपको पढ़नी होंगी। ये इंस्ट्रक्शन किस प्रकार की है, सिंपल सी इंस्ट्रक्शन जो होती हैं किसी भी फॉर्म को भरने के लिए कि आपके पास सारे प्रूफ होने चाहिए, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ का, आप कौन से देश से बिलोंग करते हैं, आपके पास मोबाइल नंबर होना चाहिए, आपके पास वैलिड ईमेल एड्रेस यहाँ पे होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आप आसानी से यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यदि आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो थोड़ा सा नीचे जाते ही आपको मिलेगा यहाँ पे अप्लाई here, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और आपके सामने एक नई विंडो खुल के सामने आ जाएगी। और ये दे रखा है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, यहाँ पे आपको मेंशन करना होगा अपना नाम, उसके बाद में आपको मेंशन करना होगा अपना ईमेल एड्रेस। उसके बाद में यहाँ पे दे रखी है कंट्री की लिस्ट, यदि आपका देश इसके अंदर नहीं है तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। यदि आप इंटरनेशनल लेवल के स्टूडेंट हैं, बाहर के हैं भारत से, तो यहाँ पे देश आपका मेंशन होना चाहिए। और ये सारे देश यहाँ पे मेंशन होंगे जो भारत यानी कि इंडिया जिनको परमिशन देता है, जिनको मान्यता इंडिया देता है। इसके बाद में मैं फिर बैक आ जाता हूँ। फिर दे रखा है यहाँ पे एडमिशन का प्रोसेस। इस एडमिशन के प्रोसेस को भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे पर्टिकुलरली ये दे रखा है कि इंडियन स्टूडेंट्स को कहाँ पे फीस जमा करनी है, ये दे रखा है H D F C bank का। इसी प्रकार से दे रखा है कि यदि आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं तो आपको फीस कहाँ पे भरनी है, और ये एड्रेस है आपका इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए। इसी प्रकार से फिर आपको जाना होगा एडमिशन नोटिस के ऊपर। आप एडमिशन नोटिस को चेक कर सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग प्रोग्राम दे रखे हैं, इसके अंदर स्टार्ट प्रोग्राम रजिस्ट्रेशन के अंदर या ब्रोशर आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद में आता है ये फीस स्ट्रक्चर। फीस स्ट्रक्चर के अंदर एम बी ए प्रोग्राम पहले ऑफर कर रखा है। एम बी ए फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए बता रखी है। फिर उसके बाद में फीस बता रखी है मास्टर प्रोग्राम के लिए, और मास्टर प्रोग्राम में नेशनल और इंटरनेशनल दोनों के लिए बता रखी है। यहाँ पे यदि आप जाएंगे fees for fee for doctoral program यानी पीएचडी के लिए जो आपकी फीस है, यदि आप भारतीय कैंडिडेट हैं तो इस प्रकार है। एडमिशन फीस आपकी छः हज़ार है, ट्यूशन फीस आपकी सेमेस्टर वाइज चालीस हज़ार है, मिसलेनियस पच्चीस सौ रुपये है और सिक्योरिटी आपकी छः हज़ार डिपॉजिट होगी। टोटल आपकी फीस हो जाएगी चौवन हज़ार पाँच सौ रुपये और सेकेंड सेमेस्टर के साथ मिला दी जाए तो एक साल की यानी कि ईयर वाइज टोटल आपकी हो जाएगी सतानवे हज़ार रुपये और सेकेंड ईयर के लिए आपकी पचासी हज़ार रुपये फीस बनेगी। और यदि हाँ आप हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट तो डॉलर में यहाँ पे बता रखी है, तब आपके यू एस डॉलर टोटल लगेंगे चौदह सौ चौरानवे डॉलर और दूसरे साल के आपको लगेंगे तेरह सौ आठ डॉलर आपको यहाँ पे देने होंगे। तो इस प्रकार से दे रखी है फीस। फीस के बाद हमें नेक्स्ट टैब पे यदि हम जाएं तो एडमिशन ब्रोशर दे रखा है। ये एडमिशन ब्रोशर आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रकार से ये आएगा। मैं इसको क्रॉस कर देता हूँ और इसके बाद में आपका दे रखा है सर्टिफिकेट कोर्स रजिस्ट्रेशन फॉर्म। यदि आप सर्टिफिकेट कोर्स में रजिस्ट्रेशन वगैरह करना चाहते हैं तो आप इस टैब पे भी क्लिक कर सकते हैं। यदि आपका कोई क्वेश्चन बनता है तो आप एफ ए क्यू पे क्लिक कर सकते हैं। ये बहुत सारे यहाँ पे ये ऊपर जो पिक्चर आपको दिखाई दे रही है नालंदा विश्वविद्यालय की दिखाई दे रही है, काफ़ी शानदार, जैसे पार्क और किस प्रकार से मेंटेन कर रखा है। यहाँ पे बहुत सारे आपके एफ ए क्यूज जो एडमिशन से रिलेटेड हैं वो क्वेश्चन आप क्लिक करके इनके आंसर जान सकते हैं। ये पहले से ही ऑलरेडी एग्जिस्टेड यहाँ पे दे रखे हैं। यदि आपकी कोई फिर भी क्वेरी आपकी बचती है तो आप कॉन्टैक्ट सेक्शन पे जा सकते हैं। ये कैंपस का एड्रेस दे रखा है नालंदा विश्वविद्यालय का, जिसका एड्रेस है Rajgir Nalanda district, pin code यहाँ पे दे रखा है, ईमेल एड्रेस और फोन नंबर यहाँ पे मेंशन कर रखे हैं। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन नालंदा विश्वविद्यालय से रिलेटेड। यदि आपका कोई और भी क्वेश्चन बचता है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं या फिर आप इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। और इसके साथ में एक मेरा व्हाट्सअप नंबर भी है, आप व्हाट्सअप नंबर पे भी पूछ सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर को मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, ये है double eight one eight double zero और ट्रिपल वन थ्री। इस पे जाके भी आप कुछ भी जो आपका रिलेटेड क्वेश्चन होता है आप उसको पूछ सकते हैं, मैं जवाब देने की भरपूर कोशिश करूंगा। तो दोस्तों ये था आज का कंटेंट, उम्मीद करता हूं ये आपको पसंद आया होगा। हमारे वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, इसी के साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।